हलो फिर से आपका स्वागत है हमारी चैनल में मैं डॉक्टर दीपक एड़कर मनुविकार सेख्ष्रोग संभों तता वेशन मुखी तग्यों महाराष्ट में अकॉला में प्रैक्टिस करता हूँ मानसिक विमारे के काफ़ी पेशंट हमारे बास में जब आते हैं तो मानसिक विमारे का इलाश करते समझ ठीक नि FORcano का रिविशंट ने उसको कई वाले हमारे पास में हमारे पास पीशना रही वह् *** करते हैं कभी ऐसा होता है कि उनको där लोग版 की बजह और कुछ होती है और वह क ठीड है किला मिन जो है मतलब विटामीन बेवन जो है वह बी maior गरूप जो है विटामीन का बी गूट सीड़ार्ग Candle इसका जो लेवल है ब्लड का वो ब्लड का लेवल होना चाहिए 2.5 to 7.5 माक्रोग्राम पर डेसीलिटर 2.5 से वा कम हो जाता है तो मांसिक बिमारी हो सकती है शारिक बिमारी हो सकती है हम बिमारी ठीक करेंगे अगर है प्रॉब्लम B1 का थायमिन डेफेशन्सी का अब थायमिन डेफेशन्सी मतलब B1 की डेफेशन्सी हो गई तो एक तो मेमरी लॉस होता है फर्गेट फूलनेस याद ने रहता कंफूजनल स्टेट आती है कंफूजन दिमाग काम ने करता फौक आता है दिमाग में दुका डिप्रेशन आ सकता है उदा सिंता नाराजगी काम में मन नहीं लगना concentration understanding नहीं होना क्या चल रहा है समझ में नहीं आ रहा है confusion है क्या चल रहा है समझ में नहीं आ रहा है और attention, concentration, forgetfulness यह होने से फिर समझ में नहीं आता है कि डिमेंशिया के तरफ जा रहा है मतलब स्मृति परहुश हो रहा है B1 जो है वो acetylcholine के manufacturing के लिए मतलब neurotransmitter जो हमारा acetylcholine है दिमाग में उसके लिए B1 की बहुत जरूरी होती है acetylcholine को तयार करने का काम B1 का है अब acetylcholine तयार नहीं हुआ neurotransmitter तो होता क्या है कि nerves जो हमारी जो है नसे जो है brain की उसका जो cover रहता है avarant, sheet वो damage होता है और वो damage हुआ तो फिर कभी सारे problems दिखाई देते है तो जो नसो का जो avarant है, sheet है वो manufacture नहीं होता उसमें damage होता है इसलिए no damage होती है और no damage होने से फिर उससा problems आना शुरू हो जाता है हाथ पर में अंगार फिर ठकान आना muscles में, body muscles जो है उसमें pain, दर्द हो जाना ऐसी कभी सारे problems उसके बाद में फिर शुरू हो जाती है body में lactic acid और peruvic acid का जम्मा होना शुरू हो जाता है, जिसके वज़े से सभी muscular problem होता है कभी-कभी जटके भी आते है तो जटके आने के लिए कभी जटके की दबाई दे दिया तो जटके दुरू जाते है मगर जटके की दबाई जो है उससे फिर थाइमिन और कम हो सकता है फिर कभी blood pressure बढ़ता है congestive heart failure और हाट की बिमारी होती है शरीर के उपर सूजन आती है फिर उसके लिए जो दबा देते है डायूरेटिक्स अब डायूरेटिक्स दबा दिया तो उसके वज़े से B1 कम हो जाता है टायमिन कम हो जाता है इसलिए डायगोनोसिस होना बहुत जरूरी है कि निदान होना कि बिमारी है क्या B1 Deficiency है तो उसका इलाज करना वो जरूरी है ताकि सब प्रॉब्लेम्स हलो जाएंगे और कभी सारे सैकेट्रिस जो है वो इसके तरफ यह ख्याल देते नहीं है तो फिर डिप्रेशन का एलाज करते करते थाइमिंड डिफिशेंसी भूल जाते है और फिर प्रॉब्लेम आ सकता है कर्दा तो नौर का डेमेग हो न नौर का डेमेशन नहीं होना उसके वाज़े से फिर हाइपर इंशन में परोपन है में घ्र नेंनें अंगार और तो उसके वजह से जो बीमारी होती उसको होते है वेरी-वेरी दो तरगे होती है एक वेड्ट बेरी-वेरी और एक राए वेरी-वेरी इसका simple इलाज है B1 देना injection B1 देना tablet देना गोलियां आती है तो गोलियां 100 mg के होती है रोज की 3 गोलिया खिलाना यह injection देते है रोज का एक injection ऐसे की injection का कुर्स 10 दिन का किया तो वो deficiency जो है ठीक हो चाती है और नहीं तेपर जो सोर से B1 के वो है ग्रीन टी मश्रूम्स ब्लैक बीन्स स्पैनेक फिर पॉलिश राइस बीन्स लेंटिल्स स्वय बीन संफ्लॉर सीड्स ऐसे कभी सारी जो सोर्सेस है अनाच के उसमें B1 मिलता है तो वो भी खा के B1 के deficiency ठीक हो सकती है तो स्पेशली डॉक्टर लोगों ने देखना जरूरी है कि हमें B1 deficiency के बारे में हम वो ट्रीट कर रहे कि हम डिप्रेशन ठीक कर रहे और पेशन्ट ने भी मतलब जैसा वो देखते है कि आराम नहीं पढ़ रहा है तो क्या प्राबलम है सिर्फ डिप्रेशन हम ठीक कर रहे कि B1 deficiency, time and deficiency ठीक कर रहे वो देखना जरूरी है और वो देखते है तो जल्दी डिप्रेशन ठीक हो सकता है तो जरूरी ये वीडियो आपके ग्रूप में शेयर करो लोगों को जानकरी दो ताकि जिनकों भी mental illness का problem है और जो ठीक नहीं हो रहे है उनके तरफ ये वीडियो पहुच जाएंगा तो वो ठीक हो जाएगे उनका जिवन अच्छा हो जाएगा हमारा जो mission है mental health for all सबके लिए मानसिक स्वास्त्य और वेसन मुक्त भारत इसमें आपका भी हाथ लग जाएगा आप आपके whatsapp ग्रूप के ऊपर फेस्बूप के ऊपर शेर करो ये वीडियो आप subscribe करो अच्छा लगा तो और ये वीडियो like करो उसके साथ साथ जो bell आती है उसके पर hit करो ताकि मेरे वीडियो का झाल